हेलो दोस्तों, आपको बता दें कि कैरेबियाई ऑलराउंडर Dwayne Bravo ने IPL से संन्यास ले लिया है। Chennai Super Kings ने IPL के अगले सीजन से पहले bravo को रिलीज करने का फैसला किया था, जिसके कुछ दिनों बाद उन्होंने यह फैसला किया। अब Dwayne Bravo IPL 2023 में Chennai Super Kings के लिए बॉलिंग कोच की भूमिका में दिखेंगे। गौरतलब है कि लक्ष्मीपति बालाजी ने 2023 के सीजन के लिए ब्रेक लेने का निर्णय लिया था। उनतालीस साल के Dwayne Bravo ने चेन्नई टीम के बॉलिंग कोच बनने के बाद कहा कि
मैं इस नई यात्रा के लिए उत्सुक हूं क्योंकि यह कुछ ऐसा है जिसे मैं अपने क्रिकेट करियर की समाप्ति के बाद खुद को करते हुए देखता हूं। मुझे गेंदबाजों के साथ काम करने में मजा आता है और यह एक ऐसी भूमिका है जिसे लेकर मैं उत्साहित हूं। मुझे नहीं लगता कि इस रोल को निभाने में, में मुझे कोई कठिनाई होगी।
bravo ने आगे और कहा कि
जब मैं खेल रहा होता हूं तो मैं हमेशा गेंदबाजों के साथ काम करता हूं और बल्लेबाजों से एक कदम आगे रहने के लिए योजनाओं और विचारों के साथ आने की कोशिश करता हूं। एकमात्र अंतर यह है कि मैं अब मिड ऑन या मिड ऑफ पर खड़ा नहीं रहूंगा। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं IPL के इतिहास में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला खिलाड़ी बनूंगा, लेकिन मैं IPL इतिहास का हिस्सा बनकर खुश हूं।
bravo ने 2017 के IPL सीजन को छोड़कर अब तक के हर साल IPL में भाग लिया। उन्हें पहली बार 2008 में मुंबई इंडियंस द्वारा साइन किया गया था और वह तीन सीजन तक मुंबई के साथ रहे। इसके बाद साल 2011 की नीलामी में csk ने bravo को अपने पाले में किया। जब csk को दो सालों के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया था, ऐसे में साल 2016 में उन्हें गुजरात लायंस ने अपनी टीम में ले लिया था। साल 2018 में bravo फिर से csk में वापस आए और 2022 के सीजन तक csk का हिस्सा रहे। bravo IPL के इतिहास में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज है। IPL 2022 सीजन के दौरान ही bravo ने मलिंगा के रिकॉर्ड को तोड़ा था। वेस्टइंडीज के इस खिलाड़ी ने 161 IPL मैचों में 23.82 की औसत से एक सौ तिरासी विकेट लिए। bravo का इस दौरान बेस्ट प्रदर्शन 22 रन देकर 4 विकेट रहा। bravo ने IPL में बल्ले से भी धमाल मचाया। bravo के नाम IPL में 22.61 के एवरेज से 1560 रन दर्ज हैं। दोस्तों, csk फैंस bravo को IPL में कितना मिस करेंगे, इस बारे में हमें comments बॉक्स में जरूर लिखिए। और हाँ, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और हमारे इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। जल्द मिलते हैं हम एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।